Sabarmati Online Classes में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम फिजिक्स के अंतर्गत बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक संयुक्त सूक्ष्मदर्शी देखेंगे, मीन्स compound microscope का अध्ययन करेंगे, साथ ही हम इसका किरण आरेख भी बनाना सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं कि संयुक्त सूक्ष्मदर्शी होता क्या है। तो यह एक ऐसा प्रकाशिक यंत्र है, ये क्या है, एक प्रकार का प्रकाशिक यंत्र है जिसके द्वारा अत्यधिक छोटी वस्तुओं के बड़े प्रतिबिंब देखे जाते हैं। तो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी एक ऐसा सूक्ष्मदर्शी है जिसकी सहायता से हम किसी भी वस्तु का बहुत बड़ा प्रतिबिंब देख सकते हैं। मीन्स वस्तुओं के बड़े प्रतिबिंब देखने के लिए संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग किया जाता है। इसकी आवर्धन क्षमता, जो हमारा संयुक्त सूक्ष्मदर्शी है, इसकी आवर्धन क्षमता सरल सूक्ष्मदर्शी की तुलना में बहुत अधिक होता है। तो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता जो हमारी सरल सूक्ष्मदर्शी होती है उससे बहुत अधिक होती है। तो इस प्रकार से आप लोगों को संयुक्त सूक्ष्मदर्शी है क्या, ये क्लियर हो गया होगा। आइए आगे यहाँ पर हम लोग देखते हैं इसकी संरचना किस प्रकार से होती है कि हमारा जो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी है किस प्रकार से बनता है। तो इसमें धातु की एक बेलनाकार नली, एक बेलनाकार क्या होती है, नली होती है, जैसा कि आप यहाँ फिगर में देख सकते हैं। तो इसमें हमारे पास एक बेलन के आकार का, बेलन हमारा कैसा होता है, कुछ इस प्रकार से हमारा बेलन होता है या फिर बेलन हमारा कुछ इस प्रकार से होता है। तो हम कहेंगे कि इसमें एक बेलनाकार क्या होती है, नली होती है। इसमें होता क्या है, धातु की एक बेलनाकार नली होती है। इसके एक सिरे पर कम फोकस दूरी, तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, कम फोकस दूरी एवं छोटे द्वारक का उत्तल लेंस लगा होता है। तो आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि जो हमारी बेलनाकार नली होती है इसमें हम दो उत्तल लेंस प्रयोग करते हैं। एक उत्तल लेंस हमारा कम फोकस दूरी का होता है, कैसा होता है, कम फोकस दूरी का, और इसका द्वारक जो होता है ये छोटा होता है। तो इस उत्तल लेंस का नाम हम लोग देते हैं अभिदृश्यक लेंस। इसका नाम क्या देते हैं, अभिदृश्यक लेंस लगा रहता है। इसके बाद इसी नली के दूसरे सिरे पर, तो जो ये हमारी नली है पूरी, इसके दूसरे सिरे पर अत्यधिक फोकस दूरी का, मीन्स अधिक फोकस दूरी का और बड़े द्वारक का, तो ये अधिक फोकस दूरी का और बड़े द्वारक का एक दूसरा उत्तल लेंस है, दोनों उत्तल लेंस है हमारे। तो ये दूसरा उत्तल लेंस लगा होता है जिसे नेत्रिका या अभिनेत्र लेंस कहते हैं। तो ये हमारी कौन सी लेंस कहलाएगी, अभिनेत्र लेंस, या फिर इसी को हम नेत्रिका बोलते हैं। तो संरचना में हम लिखते हैं कि इसमें एक बेलनाकार नली होती है, इसके एक सिरे पर यहाँ पर कम फोकस दूरी और छोटे द्वारक का उत्तल लेंस लगा होता है जिसे अभिदृश्यक हम लोग बोलते हैं, और नली के दूसरे सिरे पर एक बड़ी फोकस दूरी और बड़े द्वारक का उत्तल लेंस लगा होता है जिसे हम नेत्रिका कहते हैं। इसके बाद आगे यहाँ पर हम बताते हैं कि उपकरण में लगी दंतुर दंड चक्र व्यवस्था।
तो इस पूरी व्यवस्था को हम कहेंगे दंतुर दंड चक्र व्यवस्था। मीन्स यहाँ पर कसने के लिए लगा हुआ होता है, इसकी सहायता से हम इस नली को अंदर बाहर कर सकते हैं। तो यहाँ पर दंदुर दंड चक्र व्यवस्था होती है, इसके द्वारा प्रथम नली, ये जो हमारी ये वाली नली है प्रथम नली कहलाएगी और ये पीछे वाली द्वितीय नली। तो जो प्रथम नली है इसको दूसरी नली के भीतर आगे पीछे खिसका कर अभिदृश्यक व अभिनेत्र लेंस के बीच की दूरी को बदला जा सकता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर एक नली हमारी ये है, एक नली ये है। तो छोटी वाली जो नली है हमारी अभिदृश्यक लेंस वाली, इसको हम लोग नेत्रिका लेंस के अंदर कर सकते हैं, बाहर कर सकते हैं, मीन्स आगे पीछे खिसका सकते हैं। तो, तो जब हम पहली नली को आगे पीछे खिसकाएंगे तो होगा क्या, जो अभिदृश्यक लेंस है और जो हमारी नेत्रिका लेंस है, इन दोनों के बीच की जो दूरी है इसको बदला जा सकता है। अगर हम पास ले जाएंगे तो दूरी कम हो जाएगी, दूर ले जाएंगे तो दूरी बढ़ जाएगी। तो इस प्रकार से हम संरचना में लिखते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमारी हेडिंग नेक्स्ट पड़ती है प्रतिबिंब का बनना। तो चलिए यहाँ पर हम लोग प्रतिबिंब बनाते हैं संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का। तो प्रतिबिंब बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हम एक मुख्य अक्ष खींच लेते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम लोग एक मुख्य अक्ष खींच देते हैं। उसके बाद करना क्या है आपको, यहाँ पर आपको करना क्या है, एक उत्तल लेंस बना लेना है, जो हमारा अभिदृश्यक लेंस है ये वाला। तो सबसे पहले यहाँ पर हम एक उत्तल लेंस बना लेते हैं। तो ये हमारा बन जाता है अभिदृश्यक लेंस। उसके बाद हम लोग करते क्या है, यहाँ पर हम लोग एक वस्तु बना लेते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम लोग एक वस्तु बना देते हैं और इस वस्तु का नाम दे देते हैं ए और बी। तो इस प्रकार से हमारा ये हो जाता है अभिदृश्यक लेंस और यहाँ पर हम एक वस्तु बना देते हैं ए से बी। अब यहाँ पर होगा क्या, इस वस्तु का सबसे पहले हम लोग प्रतिबिंब प्राप्त करेंगे। तो अभिदृश्यक लेंस के द्वारा इस वस्तु का हम प्रतिबिंब प्राप्त करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ से जो किरण निकलेगी ये हमारी जाएगी इस अभिदृश्यक लेंस में टकराएगी। तो यहाँ पर हम इसका प्रकाशिक केंद्र खींचने के लिए बीचों बीच से इसको मिला देते हैं इस प्रकार से। अब यहाँ पर हमारी जो प्रकाश की किरण गई है वस्तु से निकल करके, ये इस हमारे अभिदृश्यक लेंस में टकराएगा और इसके बाद फोकस से होकर जाएगा। तो यहाँ पर इसका हम प्रकाशिक केंद्र बना देते हैं और प्रकाशिक केंद्र पर यहाँ पर हम लोग इसका फोकस बना देते हैं एफ ओ। अभिदृश्यक लेंस को हम लोग ओ से प्रदर्शित करेंगे तो इसका फोकस एफ ओ हो जाएगा। उसी प्रकार से उतनी ही दूरी पर यहाँ पर हमारा एफ ओ हो जाएगा। तो अब यहाँ पर जो हमारी प्रकाश की किरण है अभिदृश्यक लेंस से टकराई है, वो कहाँ से जाएगी, फोकस से होकर जाएगी। तो इस प्रकार से फोकस से होकर उसे हम गुजार देते हैं। दूसरा रूल हमारा ये है कि वस्तु से निकलने वाली प्रकाश की किरण जो है प्रकाशिक केंद्र से होकर जाती है। कहाँ से, प्रकाशिक केंद्र से। तो इस प्रकार से हम लोग प्रकाशिक केंद्र से होती हुई रेखा डाल देते हैं। तो ये दोनों जहाँ पर कट करेंगी वहीं पर हमारा बनता है प्रतिबिंब। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम लोग प्रतिबिंब प्राप्त कर लेते हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, प्रतिबिंब हो जाएगा। प्रतिबिंब को हम लोग कह देते हैं ए डैश बी डैश। तो इस प्रकार से ए डैश बी डैश हमारा प्रतिबिंब प्राप्त हो जाएगा। तो सबसे पहले हमने एक वस्तु ए बी ले ली है और इसका प्रतिबिंब कहाँ पर बना है, ए डैश बी डैश पर बना है। अब हम लोग करते क्या हैं, यहाँ पर एक और लेंस ले लेते हैं, तो वो हमारा होगा नेत्रिका लेंस। तो हम लोग यहाँ पर नेत्रिका लेंस बना लेते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम लोग क्या बना देते हैं, नेत्रिका लेंस बना देते हैं। अब होगा क्या, जो हमारी नेत्रिका लेंस होता है ना, ये अभिदर्शक लेंस से बड़ा होता है। तो अब जो हमारा यहाँ पर प्रतिबिंब बना है ए डैश बी डैश, ये इस नेत्रिका लेंस के लिए वस्तु का काम करेगा। है तो हमारा प्रतिबिंब ये, लेकिन जो हमारा नेत्रिका लेंस है इसके लिए वस्तु का काम करेगा। तो अगर ये वस्तु का काम करेगा तो इसका प्रतिबिंब भी बनेगा। तो अब यहाँ पर हम लोग इसका प्रतिबिंब बनाते हैं ए डैश बी डैश को वस्तु मानकर। तो यहाँ पर हम लोग करेंगे क्या, इसका प्रकाशिक केंद्र बना लेंगे और इसका भी फोकस बनाएंगे। तो इसका फोकस हमारा हो जाता है एफ ई। तो इस प्रकार से इसका फोकस यहाँ पर हम एफ ई बना देते हैं और इस साइड भी इसका फोकस हम लोग क्या बना देते हैं, एफ ई बना देते हैं। अब यहाँ पर हमारा जो ए डैश बी डैश है इसे हम वस्तु मानेंगे अभिनेत्र लेंस के लिए। तो यहाँ पर इसका प्रतिबिंब बनाते हैं। तो यहाँ पर निकलने वाली प्रकाश की किरण जो है, वस्तु से निकलने वाली प्रकाश की किरण इस लेंस से टकराएगी और लेंस से टकरा करके कहाँ से जाएगी, लेंस से टकरा करके इस फोकस से होकर जाएगी। तो इसे फोकस से होकर हम गुजार देते हैं। इसके बाद जो दूसरा रूल है हमारा कि इस वस्तु से निकलने वाली प्रकाश की किरण कहाँ से जाएगी, यहाँ पर प्रकाशिक केंद्र से जाएगी। तो इसे प्रकाशिक केंद्र से होकर गुजार देते हैं। तो प्रकाशिक केंद्र से होकर ये चली जाएगी, इस प्रकार से हम बना देते हैं। तो अब ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को इधर नहीं काट रही हैं, तो इनको हम इस साइड में आगे बढ़ाते हैं और आगे बढ़ा करके हम लोग देखते हैं कि ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को कहाँ पर कट करती हैं। तो इस प्रकार से हम इस रेखा को बढ़ा लेते हैं। उसी प्रकार से हमारी ये जो दूसरी रेखा है इसको भी हम बढ़ा लेते हैं और बढ़ा करके हम लोग देखते हैं कि ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को कहाँ पर कट करती हैं। तो इस प्रकार से हम लोग इन दोनों रेखाओं को बढ़ा लेते हैं और जहाँ पर ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को कट करेंगी वहीं पर हमारा बनना है प्रतिबिंब। बढ़ाने पर हम लोग देखते हैं कि वस्तु का जो प्रतिबिंब है वो कुछ इस प्रकार से बनेगा, जहाँ पर ये दोनों एक दूसरे को कट करेंगे वहीं पर इसका प्रतिबिंब बनना है। तो इस प्रकार से हम ऊपर से मिला देते हैं। तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा वस्तु का प्रतिबिंब, मीन्स जो ए डैश बी डैश है इसका प्रतिबिंब यहाँ पर बन रहा है, तो इसे हम कह देंगे ए डबल डैश और ये हमारा हो जाएगा बी डबल डैश। तो ये हमारा बड़ा प्रतिबिंब बना। तो इस प्रकार से हमने किया क्या, जो हमारी वस्तु थी ए से बी, जो हमारी वस्तु है इसका हमने प्रतिबिंब प्राप्त किया, तो वो क्या कहलाया, वो कहलाया ए डैश बी डैश। और जो हमारा ए डैश बी डैश है इसको हमने वस्तु मान लिया, तो इसका भी प्रतिबिंब बन गया, उसे हमने A double dash B double dash कहा। तो इस प्रकार से जो हमारी वस्तु ए बी है इसका हमने बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त किया A double dash B double dash के रूप में। तो ये हमारा जो कंप्लीट फिगर बना हुआ है, ग्राफ बना हुआ है, ये कहलाएगा संयुक्त सूक्ष्मदर्शी का प्रतिबिंब। तो अब हम लोग यहाँ पर नामकरण कर लेते हैं।
तो यहाँ पर ये हमारा कहलाएगा अभिदृश्यक लेंस, ये हमारा क्या कहलाएगा? अभिदृश्यक लेंस कहलाएगा। तो इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर अभिदृश्यक लेंस लिख देते हैं। ये हमारी नेत्रिका कहलाएगी, नेत्रिका या इसी को हम लोग बोलते हैं नेत्र लेंस। तो इस प्रकार से आप लोगों को ये भी क्लियर हो गया होगा, ये हमारा अभिनेत्र लेंस हो जाता है या इसको हम लोग नेत्रिका बोलते हैं। तो इस प्रकार से हमारे वस्तु ए बी का प्रतिबिंब कहाँ पर हमें प्राप्त हुआ है? A double dash B double dash पर हमें प्राप्त हो जाता है। तो इस प्रकार से हम करेंगे क्या, ये जो दोनों रेखाएं यहाँ से आई हैं इस वाले अभिदृश्यक लेंस से इनको आगे बढ़ा देते हैं और आगे बढ़ाने पर ये जहाँ पर कट करेंगी यहाँ से होकर भी हम लोग यहाँ तक को मिला देते हैं। मीन्स जो हमारा प्रतिबिंब बना है उसमें हम इन्हीं रेखाओं को इस प्रकार से डॉटेड लाइन से मिला देते हैं। तो इस प्रकार से हम लोग इसको भी यहाँ पर मिला देते हैं। उसके बाद करना क्या है आपको, इन दोनों रेखाओं के सिद्धांत बिंदु पर आपको यहाँ पर एक नेत्र बना देना है। तो इसको आपको लिख देना है नेत्र। रिप्रेजेंट करने के लिए आप अपने हिसाब से इसको बना सकते हैं। तो ये हमारा नेत्र हो जाता है। तो इस प्रकार से संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में प्रतिबिंब जो बनना है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। तो प्रतिबिंब के बनने में यही हम लोग लिखते हैं जो हमने रचना की है। इसमें हम लिखते हैं कि जो हमारा अभिदृश्यक लेंस है और जो नेत्रिका है इसको हम लोग फिगर में प्रदर्शित करते हैं और मान लेते हैं कि एक वस्तु हमारे पास ए बी है, एक छोटी वस्तु क्या है, ए बी है। और इसके बाद हम बताते हैं कि जो हमारा अभिदृश्यक है इसे हम ओ से प्रदर्शित करते हैं, इसके फोकस को हम लोग एफ ओ कहते हैं तथा जो हमारा नेत्रिका होता है इसके फोकस को हम लोग क्या बोलते हैं, एफ ई, क्योंकि जो नेत्रिका है इसको हम लोग ई से रिप्रेजेंट करते हैं। इसके बाद हम बताते हैं कि जो हमारा वस्तु ए बी है इसका हम प्रतिबिंब बनाते हैं तो इसका प्रतिबिंब जो है वो ए डैश बी डैश पर बनता है। तो इसका प्रतिबिंब जो होता है वास्तविक उल्टा तथा बड़ा कहाँ पर बनता है, ए डैश बी डैश पर बनता है। इसके बाद आगे हम यहाँ पर लिखते हैं कि जो ए डैश बी डैश है ये नेत्रिका के लिए वस्तु का काम करेगा। तो यहाँ पर इसका प्रतिबिंब हम लोग बनाते हैं। तो जब ए डैश बी डैश वस्तु का काम करेगा तो नेत्रिका के द्वारा इसका प्रतिबिंब A double dash B double dash पर बनता है, जो कि आभासी होता है, क्योंकि वास्तव में ये रेखा नहीं मिली तो हम लोगों ने इधर मिलाया। तो ये कैसा बनेगा फिगर, यहाँ पर हमारा आभासी होगा। तो इसका प्रतिबिंब कैसा होगा, आभासी होगा। और कहाँ पर बनता है, A double dash B double dash पर बनता है और बहुत बड़ा प्रतिबिंब बनता है। प्रतिबिंब कैसा बनता है, बहुत बड़ा बनता है। एक प्रकार से हम लोग कहेंगे कि प्रतिबिंब जो है A double dash B double dash पर ये अनंत पर बनता है। कहाँ पर बनता है, अनंत पर बनता है। तो इस प्रकार से संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में प्रतिबिंब का बनना, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की संरचना और संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के बारे में जानकारी आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। तो बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन संयुक्त सूक्ष्मदर्शी आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। Thank you.